नमस्कार, डेली Editorial Analysis से संबंधित इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज एडिटोरियल के अंतर्गत सबसे पहले हम जिस टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं उसका देखिए शीर्षक क्या है। उसका शीर्षक है डेप्ट डिबेट, और ये आज का हिंदू का एडिटोरियल है। और यह एडिटोरियल इंपॉर्टेंट है जीएस पेपर 3 में इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट के दृष्टिकोण से। अब देखिए मामला यहां पर यह है कि ब्रेटन वुड्स की दो संस्थाएं, एक हमें पता है कि एक है आईएमएफ और एक है वर्ल्ड बैंक। तो इसमें जो आईएमएफ है उस आईएमएफ की एक रिपोर्ट पर भारत सरकार ने अपनी प्रतिक्रिया दिखाई है। तो कहने का मतलब यहां पर है कि वित्त मंत्रालय ने भारत के साथ आईएमएफ के अनुच्छेद 4 परामर्श की तुलना में तथ्यात्मक स्थिति, मतलब इसकी इंग्लिश देख लीजिए कि factual position vis a vis IMF article 4 consultations with India, तो इस शीर्षक से एक बयान जारी किया है। अब यह बयान क्यों जारी किया उसके पीछे की कहानी देखिए। देखिए ऐसा है कि जो आईएमएफ है वह आईएमएफ अपने समझौते के लेखों के तहत, मतलब ये कि आईएमएफ का जो समझौता है उस समझौते के अंतर्गत आईएमएफ करता क्या है कि प्रत्येक वर्ष अपने सदस्यों के साथ वह द्विपक्षीय चर्चा करता है। इसका मतलब है कि आईएमएफ ने भारत के साथ चर्चा की और इस चर्चा के दौरान आईएमएफ के कर्मचारी करते यह है कि वो उस देश से संबंधित आर्थिक और वित्तीय जानकारी इकट्ठा करते हैं और फिर एक रिपोर्ट को तैयार करते हैं। और उस रिपोर्ट को तैयार करने से पहले जो शीर्ष अधिकारी होते हैं उन शीर्ष अधिकारियों के साथ नीतियों पर चर्चा करते हैं। ये शीर्ष अधिकारी आईएमएफ के भी होते हैं और भारत सरकार के भी होते हैं। और उसके बाद उस पर जो फंड के कार्यकारी बोर्ड होते हैं आईएमएफ के, उनके द्वारा इस पर चर्चा की जाती है। यह जो है फंड के कार्यकारी बोर्ड, ये उसकी एक निकाय है। इसके बाद आईएमएफ ने जब ये सारी प्रक्रिया पूरी कर ली तो अब आईएमएफ ने अपनी रिपोर्ट जारी कर दी और उस रिपोर्ट के जारी करने के 4 दिन के बाद मंत्रालय, मतलब वित्त मंत्रालय के बयान में यह बात कही गई है कि आईएमएफ ने भारत को लेकर जो भविष्यवाणी की है और जो अनुमान लगाए हैं, वह अनुमान अगर हम तथ्यात्मक बात करें, अगर हम फैक्ट की बात करें, तो भारत की वास्तविक स्थिति को वह नहीं दर्शाता है। आखिर इसमें आईएमएफ ने क्या कहा? आईएमएफ ने भारत के 2027-28 तक भारत पर कितना ऋण का भार होगा उसके जीडीपी की तुलना में, इसका एक अनुमान लगाया है। आईएमएफ ने यह बात कही है कि अगर मान लें कि एडवर्स कंडीशन होता है भारत को लेकर, अगर यह स्थिति होती है तो सरकार पर जो ऋण है वह जीडीपी का 2027-28 तक वह 100% या उससे अधिक बढ़ सकता है। अब देखिए यहां पर हमें एक बात समझनी पड़ेगी, एक होता है क्या, एक होता है राजकोषीय घाटा या फिस्कल डेफिसिट, और एक होता है ऋण जीडीपी अनुपात जिसे हम बोलते हैं डेट जीडीपी रेशियो। इन दोनों को समझना होगा। देखिए जब भी हम राजकोषीय घाटे की बात करते हैं तो यह किसी एक पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर से संबंधित होता है। जैसे कि हम बात करेंगे 2023-24 का राजकोषीय घाटा, तो राजकोषीय घाटे का मतलब आम बोलचाल की भाषा में कहें तो राजकोषीय घाटे का अर्थ होता है कि सरकार के आय की तुलना में सरकार के व्यय का ज्यादा होना, और या जो आय और व्यय का अंतर है वही कहलाता है राजकोषीय घाटा। जबकि ऋण जीडीपी इससे थोड़ा अलग है। थोड़ा अलग यह है कि सरकार वर्षों से अपने राजकोषीय घाटे को पूरा करने के लिए हर वर्ष सरकार क्या करती है, ऋण लेती है, और इस ऋण का एक भाग सरकार चुकाती भी है। तो किसी भी वित्तीय वर्ष के किसी भी समय के बिंदु पर, मतलब मान लें कि आज की हम बात करते हैं, आज हमारा दिसंबर है, तो इस दिसंबर महीने में हम ये देखेंगे कि सरकार ने अभी तक जितना भी ऋण लिया है उसमें से जो वापस कर दिया है, वापस करने के बाद सरकार के ऊपर जो ऋण है वह अभी मौजूद जो जीडीपी है वह उसका कितना है, मतलब कितना प्रतिशत है। तो 2027-28 तक अगर यह बात कही जा रही है आईएमएफ के द्वारा कि भारत का ऋण जीडीपी अनुपात 100% होगा, इसका मतलब है कि 27-28 तक भारत की जो जीडीपी होगी ठीक उसके बराबर भारत सरकार के ऊपर क्या होगा, ऋण होगा। अब मंत्रालय ने इस पर यह बात कही है कि आईएमएफ का जो इंसाइट है भारत के ग्रोथ को लेकर या और ऋण और जीडीपी के अनुपात को लेकर, यह तभी संभव है जब यह देश सबसे खराब स्थिति में गुजरेगा। जो स्थिति अभी है उस स्थिति में तो कतई संभव नहीं है। उसके बाद भारत ने यह बात भी कही है, अगर आईएमएफ के अन्य देशों की ऋण जीडीपी अनुपात पर नजर डालें तो कई देशों की स्थिति तो बहुत खराब है। जैसे अगर अमेरिका, ब्रिटेन और चीन के ऋण जीडीपी अनुपात की बात करें तो अमेरिका का कितना है 160%, ब्रिटेन का कितना है 140% और चीन का कितना है 200%। तो अब इन देशों की तुलना में भारत की स्थिति तो वाकई काफी अच्छी है। वह इसलिए अच्छी है क्योंकि केंद्र और राज्य सरकार अगर दोनों के ऋण को हम जोड़ दें तो 2022-23 में यह जो था वह जीडीपी का था 81%, जो 2020-21 में जो 88% था उसकी तुलना में हम यहां पर क्या देख रहे हैं, स्थिति काफी सुधरी हुई है। उसके अलावा अनुकूल परिस्थिति रहेगी तो आईएमएफ खुद ये मानता है कि 2027-28 तक यह 70% तक भी कम हो सकता है। उसके बाद भारत सरकार का यह भी कहना है कि अगर आप इस सदी की शुरुआत से देखें, जो भारत को वित्तीय झटके लगे हैं, आर्थिक झटके लगे हैं, वो मुख्य रूप से तो वैश्विक थे। मतलब ये कि 2008 का वित्तीय संकट वो भी क्या था, वैश्विक था। उसके बाद जो कोरोना महामारी आई उसका भी जो आर्थिक झटका था वो भी एक वैश्विक था। मतलब ये कि जब पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था ही प्रभावित हुई तो भारत की अर्थव्यवस्था भी प्रभावित होगी। तो अब यहां पर भारत सरकार का यह कहना है कि भारत सरकार के द्वारा, आईएमएफ के द्वारा 2027-28 तक भारत के ऋण जीडीपी अनुपात से संबंधित जो संभावनाएं व्यक्त की गई है उसको भारत ने जो यह कहा है कि यह गलत है और भारत के सही फैक्ट और फिगर को यह नहीं प्रस्तुत कर रहा है, तो भारत का उद्देश्य ऐसा नहीं कि आईएमएफ की निंदा करनी है, बल्कि भारत का उद्देश्य यहां पर यह है कि गलत व्याख्या या दुरुपयोग को रोकना है। मतलब ये कि उस प्रैक्टिस को रोकना है जो किसी भी देश की आर्थिक स्थिति की गलत व्याख्या करता है या जो डेटा दिया गया है उसका दुरुपयोग करता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आईएमएफ का नजरिया भारत को लेकर बदल नहीं रहा है, बदल रहा है। जी हां, भारत की राजकोषीय स्थिति के बारे में आईएमएफ कर्मचारियों की धारणा पिछले वर्षों से अगर हम देखें तो वो काफी बेहतर हुई है। वो इसलिए बेहतर हुई है क्योंकि 2022 में यह तर्क देने के साथ ही कि भारत की राजकोषीय स्थिति खतरे में है, आईएमएफ ने यह माना था कि भारत का जो संप्रभु तनाव जोखिम है वह मध्यम है। संप्रभु तनाव जोखिम का मतलब है कि भारत के सोवरेन रेटिंग की बात की जा रही थी और अगर भारत सरकार बाहर से ऋण ले रही है या भारत में कोई निवेश कर रहा है या भारत सरकार को ऋण दे रहा है तो उसके वापस होने से संबंधित जो जोखिम की बात की गई थी वह मध्यम की गई थी। लेकिन अगर हाल के दिनों में हम बात करें तो आईएमएफ का नजरिया भारत को लेकर काफी सुधरा है। वो इसलिए सुधरा है क्योंकि राजकोषीय घाटे के लक्ष्य को पूरा करने के मामले में केंद्र की क्षमता जो है उसमें काफी सुधार हुआ है, इसीलिए आईएमएफ की धारणा बदली है। वह इसलिए बदली है क्योंकि ऋण जीडीपी के स्तर की हम बात करें तो केंद्र सरकार के मामले में घटकर कितने प्रतिशत पर था? सत्तावन प्रतिशत पर था। और यह कब की बात है? यह पिछले साल की बात है। उसके बाद इस वर्ष का अनुमान कितना है राजकोषीय घाटे का? वह है 5.9%। और 2025-26 तक जो भारत का घाटा है, राजकोषीय घाटा है, वह सकल घरेलू उत्पाद के 4% तक लाने के लिए भारत सरकार के द्वारा प्रयास किया जा रहा है। लेकिन यह तभी संभव हो पाएगा जब भारत सरकार दोनों स्तरों पर महत्वपूर्ण कार्य करेगी। एक, जो ऋण है उस स्तर पर भी काम करेगी और दूसरा जो खर्च है उसको विवेकपूर्ण रूप से किया जाएगा, मतलब कि राजस्व खर्च कम और पूंजीगत खर्च ज्यादा करेगा। तो इसका मतलब यहां पर यह है कि भारत सरकार के द्वारा 2027-28 को लेकर आईएमएफ के द्वारा जो ऋण जीडीपी अनुपात से संबंधित जो तथ्य दिए गए हैं और जो रिपोर्ट जारी की गई वो तभी काउंटर किया जा सकता है जब भारत सरकार अपने कार्यों में और अपने शब्दों में एक बेहतर तालमेल को स्थापित करेगी। तो इस प्रकार डेली Editorial Analysis से संबंधित आज के इस वीडियो में हमने प्रमुख एडिटोरियल पर चर्चा की जो the hindu Newspaper से लिया गया। इसके साथ ही इस वीडियो को हम समाप्त करते हैं, फिर मिलेंगे आपके समक्ष नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.